Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो पार्ट नंबर सिक्स किसके लिए है ये part number six? Idioms and phrases के लिए है, ठीक है। तो इस पार्ट में हम जो है क्या करने वाले हैं, इस पार्ट में हम Q,R,S,T से रिलेटेड idioms एंड फ्रेजेस जो है हमारे करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्यू से स्टार्ट करते हैं। क्वीर फिश। क्वीर फिश का मतलब होता है अस्थिर व्यक्ति। अस्थिर व्यक्ति, क्वीर फिश, वो एक ही जगह पे रहता है। ज़्यादातर हम इसको सेंटेंस में समझ सकते हैं, बट इतना इसमें समझो कि वो एक तरीके से स्टोइक जो है पर्सन है एक तरीके से, और वो जो है किसी भी सिचुएशन में थोड़ा सा एक शांत बुद्धि से, मतलब शांत चित्त, शांत मन से जो है किसी भी चीज़ को समझने की कोशिश करता है। Quite a few, quite a few का मतलब होता है बहुत सारे। क्विक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, तेज़ बुद्धि वाला। क्विक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, किसी भी चीज़ को समझने में बहुत ज़्यादा निपुण, बहुत ज़्यादा निपुण। Quarrel with one's bread and butter. Bread and butter तो आप जानते हैं, रोटी, रोटी, खाना पीना, खाने से संबंधित ब्रेड एंड बटर होता है। और फिर हमारा क्या होगा, क्वरल विद, लड़ाई होना, मतलब जहाँ से रोटी मिलती है वहीं के वरिष्ठ अधिकारी से हम क्या कर लेते हैं, झगड़ा कर लेते हैं। तो ये हमारे चार जो idioms एंड फ्रेजेस थे। बात करते हैं आर लेटर की। यहाँ पे है a red letter day. Red letter day का मतलब क्या होता है, शुभ सौभाग्य का अत्यंत महत्वपूर्ण दिन। मतलब क्या है कि रेड लेटर डे का मतलब देखो, रेड, रेड मतलब खतरा है ना, रेड मतलब क्या सोचते हैं हम, खतरा। लेकिन यहाँ पे रेड मतलब अच्छा, क्या है, रेड मतलब अच्छा, एक अच्छा इंडिकेशन, ठीक है, शुभ संकेत एक तरीके से आप इसको कह सकते हो, रेड लेटर डे। रैम और रीज़न, रैम और रीज़न का मतलब है कारण। रीज़न का मतलब सीधा कारण है, लेकिन रैम का मतलब जैसे कविताई में आप समझते हो ना, राइमिंग जो होती है, लय, ताल, सुर, इससे संबंधित, जब सुर तो नहीं होना चाहिए, लय या फिर लय से संबंधित या ताल से संबंधित आप इसको रैम को मानते हो। बट यहाँ पे रैम और रीज़न का मतलब क्या होता है, कारण स्पष्ट करना। अ रेनी डे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ के दिन। जब भी आप रेन की बात करेंगे idioms एंड फ्रेजेस में, उसको नेगेटिव मानोगे और डिफ़िकल्टी से इसको जोड़ोगे। रन शॉर्ट, घट जाना, किसी भी चीज़ का कम होना, घटना। रन अमक, रन अमक का मतलब होता है सनक जाना। सनक जाना का मतलब क्या होता है, एक अजीब सी हरकत करना, ठीक है ना, एक अजीब सी हरकत करना। बुद्धि सटक गई है क्या, वो मराठी में हिंदी सॉरी, ये जो मूवी आई थी ना, क्या नाम था उसका, सिंगम, उसमें अट्टा माजी सटकली है ना, तो सटकली वो सनक होता है, सटकली मतलब मेरी बुद्धि अपनी जगह से हट गई है, तो मतलब मैं अभी कुछ भी कर सकता हूँ। और सनक जो है पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है, ज़्यादातर नेगेटिव में ही रहती है सनक। Right hand man, right hand man का मतलब होता है इम्पोर्टेंट पर्सन, महत्वपूर्ण व्यक्ति, right hand person. Run the risk of, खतरा मोल लेना। रेड हैंडेड, अपराध करते समय ऑन द स्पॉट आप जब पकड़े जाते हैं, red handed. Root and branch, समूल, टोटली, कंप्लीटली, ये सब मतलब कह सकते हो। रूट से लेके ब्रांच तक, मतलब जड़ से लेके टहनी तक, कंप्लीट, पूरा, है ना। रीड बिटवीन द लाइंस, अतिरिक्त मतलब समझ जाना, मतलब बहुत अच्छे तरीके से आप किसी भी बात की जड़ तह तक जो है आप पहुँच जाते हैं। Read between the lines, lines के बीच में भी पढ़ना जरूरी है, मतलब क्या है, लाइंस को सिर्फ पढ़ना ही नहीं है, उनको समझना भी है, मतलब बात को अच्छे तरीके से समझना है। रेडी मनी, रेडी मतलब मनी मतलब पैसा क्या है, रेडी है, मनी रेडी है, तो क्या मतलब नकद, कैश। रेड टैपिज्म, ऑफिस में जो कार्रवाई होती है, जो भी प्रोसेस होता है, उसमें देरी होना। रेस्ट ऑन वंस लॉर्ड्स, यश और यश प्राप्ति के लिए कोशिश ना करना। आप फेमस हो गए हैं, आप फेमस हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन आप और ज़्यादा फेमस होने के लिए काम नहीं कर रहे हैं। राइट है इसी जगह पे, राइट नाउ अभी, इसी समय, तत्काल, तुरंत, immediately, immediately. Risk like a phoenix from its ashes, नष्ट की हुई वस्तु का फिर से जीवित होना। एशेज राख होती है, क्या होती है? एशेज राख होती है, मतलब कोई भी चीज़ राख हो चुकी है, नष्ट हो चुकी है, धूमिल हो चुकी है, धूमिल हो चुकी है कोई भी चीज़, उसका दोबारा से जीवित होना। राइज टू द ओकेजन, किसी भी विशेष अवसर का जो है क्या करना, मुकाबला करना, किसी भी विशेष अवसर का क्या करना, मुकाबला करना। रफ गैस, रफ गैस मतलब अंदाजन या मोटा मोटा सा अंदाज़ा लगाना, rough guess. Rule the roots roast, दूसरे पर रोब डालना या फिर दूसरों पर अधिकार जमाना, rule the roast. S letter से रिलेटेड जो idioms एंड फ्रेजेस हैं उनकी बात करते हैं। स्मॉल फ्राई, बिल्कुल सिंपल साधारण व्यक्ति। सिन डाई, सिन डाई अनिश्चित काल के लिए किसी भी चीज़ को शुरू करना, किसी भी चीज़ को अनिश्चित काल के लिए, जब तक कि आप मृत्यु को प्राप्त नहीं हो जाते तब तक के लिए हमने उस चीज़ को स्टार्ट कर दिया है। सूनर और लेटर, कभी ना कभी तो, सूनर और लेटर, अभी या कभी भी, अभी या कभी भी, आज नहीं तो कल, इस तरीके का। सेट फायर, आज़ाद कर देना, सॉरी फायर नहीं, सेट फायर का मतलब होगा आग लगाना।
ठीक है, आग लगाना होगा सेट फायर का मतलब, ठीक है, लगाना भाई, लगाना, ओके। लेकिन सेट फ्री है, इसका मतलब क्या होगा? फ्री करना, किसी को आज़ाद करना, मुक्त करना, है ना। स्लीपिंग पार्टनर, निष्क्रिय हिस्सेदार। स्लीपिंग पार्टनर आपका पार्टनर है, आपका दोस्त है, आपका मित्र है, आपका साथी है, आपका हिस्सेदार है किसी भी मामले में, पार्टनर है जो भी, वो स्लीपिंग है, स्लीपिंग मोड में है, ये कह लो आप। हम्म, वो क्या कर रहा है? वो निष्क्रिय है, वो अपने एफर्ट्स को जो है क्या कर रहा है, इतना ज़्यादा तेज़ नहीं कर रहा है। स्टफ एंड नॉनसेंस, बेकार। सम एंड सब्सटेंस, सारांश या फिर सब कुछ मिला के जो भी मतलब निकलता है, ठीक है। कंक्लूजन, आप इसका मतलब कंक्लूजन भी कह सकते हो, conclusion, okay. Stand somebody in good stead मतलब लाभ होना, अच्छा फायदा होना। स्नेक इन द ग्रास, छिपा हुआ दुश्मन या फिर आस्तीन का सांप इसको बोलते हैं। सेफ एंड साउंड, बिल्कुल सुरक्षित। स्लिप ऑफ द टंग मतलब गलती से, अ, बात जो है निकल गई, जिसका हम पीछे जो है जिक्र कर चुके हैं। फिर है हमारा slip of the pen. Slip of the pen का मतलब क्या होगा? स्लिप ऑफ द पेन का मतलब होगा असावधानी के कारण, अ, सामान्य सी गलती, बिल्कुल नॉर्मल सा भूल, है ना। एज लॉन्ग एज, जब तक। शॉर्टकट, छोटा रास्ता। सी आई टू आई, पूर्णतः सहमत होना, बिल्कुल एक ही विचार से देखना किसी भी चीज़ को। सी आई टू आई मतलब म, क्या आप वही सोच रहे हैं जो मैं भी सोच रहा हूँ, ये वाली बात। See eye to eye. Send word, संवाद भेजना। सेंड वर्ड का मतलब, वर्ड का मतलब यहाँ पे क्या होगा? लैंग्वेज से रिलेटेड होगा, ठीक है, लैंग्वेज से रिलेटेड होगा। वर्ड मतलब लैंग्वेज, मतलब कोई भी बात, कोई भी चीज़ आपने किसी के पास भेजी है। सो, सो, शो ऑफ हैंड, हाथ उठा के किसी भी बात को कहना। स्कॉट फ्री, बचकर किसी भी जगह से निकलना। सी, सीजन फूड, मसालेदार भोजन। सी द लाइट, प्रकाशित होना किसी भी चीज़ का। ए, अ, ज़्यादातर पुस्तक को कह सकते हो। उजागर होना किसी भी चीज़ का, किसी सीक्रेट का रिवील हो जाना, ना, गुप्त रहस्य का खुलना। Set a scheme on foot, किसी भी योजना को आरंभ करना, प्रारंभ करना, शुरुआत करना किसी भी योजना की। सेट ए लिबर्टी, किसी को रिहा करना। सेट वंस फेस अगेंस्ट, कड़ा विरोध करना, बिल्कुल कड़ा विरोध करना, आप उसके बिल्कुल अगेंस्ट हो, कोई भी काम हो सकता है। सेट वंस हार्ट ऑन, बहुत ज़्यादा चाहना, किसी को पसंद करना। Set one's teeth on edge, बिल्कुल घृणा पैदा करना। शाउट वंस माउथ, किसी को चुप कराना, बिल्कुल चुप, अभी बोलेगा नहीं, वो वाली बात। शट वंस माउथ, किसी का मुंह बंद करना। स्लिप थ्रू वंस फिंगर्स, हाथ से निकल जाना।
स्पेयर टाइम, खाली समय, लेजर टाइम, है ना। Stand on I one's own ground, अपनी बात पर डटे रहना, अड़े रहना, रुके रहना। ए स्टोन्स थ्रो, बहुत थोड़ा फासला होना। स्ट्राइक ए बारगेन, सौदा पटाना, ठीक है, किसी भी बारगेन तो समझते होंगे आप, मोल भाव करना, मोल भाव करना। स्वॉर्न एनिमीज, बिल्कुल कड़ा जो है एक तरीके से दुश्मन, है ना। बात करते हैं टी लेटर से रिलेटेड idioms एंड फ्रेजेस की। टूथ एंड नेल, पूरी ताकत से, पूरे जोश से, पूरी हिम्मत से। टॉक बिग, डींग मारना। Time and again, time and again, time and again मतलब बार बार किसी भी चीज़ का, रिपीटेडली। टू एंड फ्रो, आगे या फिर पीछे, to and fro. Take to one's heels, take to one's heels, इसका मतलब क्या होता है, एड़ी एड़ी पे, एड़ी को उठा के चलना, है ना, मतलब भागना, पंजे पंजे पे भागना, है ना। टॉल टॉक, घमंडी भरी, घमंड भरी बातचीत करना, लंबी चौड़ी फेंकना एक तरीके से। टू द लेटर, अक्षर, अक्षर से, टू द लेटर मतलब अच्छे तरीके से किसी बात को बताना। Turn over a new leaf, बुरे आचरण से अच्छी दिशा में पूर्ण रूप से बदलना या फिर नया जीवन एक तरीके से शुरू करना, प्रारंभ करना। Turn over a new leaf मतलब नई शुरुआत करना। आपके अंदर कुछ बुराइयां थी, आपने उन बुराइयों को छोड़ दिया, जैसे न्यू, न्यू ईयर रेजोल्यूशन नहीं लेते हैं, वो वाली चीज़। Through thick and thin, through thick and thin, सभी परिस्थितियों में, प्रतिकूल परिस्थिति में, विपरीत परिस्थिति में, दुख के दिनों में, विपरीत घड़ी में। थ्रू कोल्ड वाटर अपॉन, उत्साह भंग करना या फिर किसी को हतोत्साहित करना, किसी को क्या करना, किसी को हतोत्साहित करना या फिर किसी को निरुत्साहित करना एक तरीके से। उसके बाद, उसके बाद है हमारा थ्रू एंड थ्रू, पूर्णतः, completely. To the last farthing, पैसा पैसा करना या पैसा पैसा करना। To the last farthing. To his face, मुंह पे ही, सामने ही, उसी समय, है ना। टू द अटमोस्ट, यथासाध्य, उसी समय, किस, उसी समय, जिस समय पे ज़रूरत है किसी चीज़ की, किसी संसाधन की, किसी भी बात की। टू द पॉइंट, उपयुक्त, जिस भी रिक्वायर्ड टाइम पे किसी भी बात को करना या कहना। टेक एडवांटेज ऑफ, किसी चीज़ का फ़ायदा उठाना। टेक इफेक्ट, असर डालना। फिर है take something in one's hand, अपने हाथ में ले लेना किसी चीज़ को। टेक हर्ट, हिम्मत बांधना, हिम्मत बांधना। टेस्टिंग टाइम, परीक्षा की घड़ी।
दिस एंड दैट, इधर उधर या फिर यह वह। थिंक ट्वाइस, सावधानी पूर्वक निर्णय लेना। थिंक ट्वाइस का मतलब दोबारा से होता है ना, तो जैसे ये नहीं बोलते हैं एक बार फिर से सोच ले भाई, है ना, तो थिंक ट्वाइस होता है वो। टेक स्टॉक ऑफ, परिस्थिति पर सावधानी पूर्वक विचार करना, एक दूसरे से रिलेट कर सकते हो इसको। टेक समवन इनटू कॉन्फिडेंस, किसी को विश्वास में लेना या फिर किसी का विश्वास प्राप्त करना। द थ्री आर्स, पढ़ना, लिखना और गणित, पढ़ना लिखना और गणित, हम्म, मैथ्स से रिलेटेड होता है। रीडिंग, राइटिंग, राइटिंग एंड मैथमेटिक्स, इसको थ्री आर बोलते हैं। टेक नोटिस, ध्यान रखना, ध्यान में रखना मतलब take notice. Take the chair, सभापति होना। टेक केयर ऑफ, संभाल कर करना किसी चीज़ का या सावधान होना किसी भी चीज़ से। टेक होल्ड ऑफ, उसका मतलब होगा पकड़ना किसी चीज़ को। टेक प्लेस, होना किसी भी चीज़ का किसी भी टाइम पे। टेक प्लेस, किसी भी समय पे किसी चीज़ का घटित होना। टेक पार्ट इन, पार्टिसिपेट करना किसी भी प्रोग्राम, किसी भी जगह पे। Throw dust in one's eyes, आँखों में धूल झोंकना। थ्रो, थ्रो, थ्रू नहीं, throw, throw dust in one's eyes, किसी की आँखों में धूल झोंकना यानी कि धोखा देना। टेक अ फैंसी, बहुत पसंद आना। Take a leap in the dark, परिणाम की परवाह किए बगैर किसी भी खतरे के अंदर जो है किसी भी काम को अंजाम तक पहुंचाने की कोशिश करना। Take a leap in the dark. Take by storm, अचानक से किसी चीज़ का प्रभावित करना। टेक इनटू अकाउंट, विचार में लाना, विचार विमर्श करना, तर्क वितर्क करना किसी भी चीज़ के ऊपर, सिर्फ खुद से, किसी दूसरे से नहीं। टेक इनटू अकाउंट, अपने माइंड में किसी चीज़ को लेना है ना। Take one at his word, किसी के कहने पर विश्वास कर लेना। Take one at his word, किसी के कहने पर ही किसी चीज़ के ऊपर, किसी बात के ऊपर विचार कर लेना, विश्वास कर लेना। टेक वंस टाइम, जल्दी ना करना। Take off, take one self off, किसी भी चीज़ से चले जाना, ठीक है, कहीं से चले जाना। टेक साइड्स, दो के झगड़े में किसी एक का पक्ष लेना, यानी कि पक्षपात करना, पक्षपात करना, ठीक है, एक की साइड लेना। टेक द एयर, हवा में घूमना, हवा में घूमना, हम्म, हवा में घूमना, सच में हवा खाना मतलब। Take the bull by the horns, भाई आपने झगड़ा मोल ले लिया खामा खा में, वो वाली चीज़। Take the bull by horns. Take the law into one's hands, किसी को अपने ही हाथों सजा देना। टेक टाइम ऑफ, छुट्टी लेना। टेक टू हार्ट, किसी की भी बात को, किसी भी चीज़ को बिल्कुल मन से, बिल्कुल हृदय से जो है क्या करना, महसूस करना। टेक टू टास्क, किसी को कोसना, किसी की भर्त्सना करना, गाली देना किसी को, ठीक है, नेगेटिव वर्ड्स बोलना किसी के बारे में, आलोचना करना किसी की। थ्रो अवे मनी, अंधाधुंध खर्च करना, पैसे एक्स्ट्रावोगेंट होना, थ्रू अवे पैसे फेंकता चलना ना, ये वाली चीज़। टाइम आफ्टर टाइम, बार बार, ये आ चुका है पहले भी। Turn up one's nose at, किसी को नीचा समझना, हम्म, है ना, नीचा समझना किसी को, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे पार्ट नंबर सिक्स, सॉरी सेवन्थ में, जो कि यू से लेके जेड तक होगा। इसमें U, V, W, X, Y और जेड से रिलेटेड हमारे idioms एंड फ्रेजेस होंगे, ठीक है। इसमें जो है एक तरीके से बस इतने ही डब्ल्यू से रिलेटेड दिए गए हैं, यहाँ पे शायद पीडीएफ में कुछ रह गया हो तो हम इसको देख लेंगे। ओके, फिर उसके बाद सेक्शन बी आएगा एट्थ पार्ट में, ठीक है, उसमें इंग्लिश टू इंग्लिश जो है हमारे मीनिंग्स होंगे, ठीक है। तो thanks for watching again, thank you, thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में।